हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं manojcomics में kaanga सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक डार्क टेन। डार्क टेन के प्रभाव से मैंने अपने तक पहुँचने वाले उस प्रकाश को खत्म कर दिया है जिससे किसी की आँखें मेरा प्रतिबिंब देख पाती हैं, यानी अब कोई आँख मुझे नहीं देख सकती, मैं अदृश्य हूँ। आँखें किसी भी प्राणी को कुदरत की अद्भुत then है। आँखें किस प्रकार देखती हैं, इस जटिल प्रक्रिया को समझने के बाद जब वह बन गया अदृश्य मानव तो क्या हुआ, पढ़िए kaanga का एक और अद्भुत थ्रिलर कॉमिक्स। राजा मानसिंह के किले के तहखाने की खुदाई में मिले दुर्लभ व अद्भुत हीरों की प्रदर्शनी राजा मानसिंह म्यूजियम में चल रही थी। वाह, इस गुलब नाम के टेनिस के बॉल जितने हीरे से तो निगाहें नहीं हट रही। निगाहें तो इस पर से मेरी भी नहीं हट रही थी, तभी तो मैंने इसे चुराने का निश्चय किया है। खनाक! कुल्हाड़ी के वार ने चकनाचूर कर डाला था शीशे के जार और मुट्ठी में हीरा दबोचे चिल्ला पड़ा चोर। हा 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 हा, गुलाब अब मेरा है, पकड़ो इसे। दुस्साहसी चोर ने अपना ओवरकोट अपनी ओर बढ़ते गार्ड्स पर उछाल फेंका। मुझे पकड़ना इतना ही आसान होता तो मैं ऐसा दुस्साहस कभी ना करता। ओ! दूसरे गार्ड की गोली की दिशा परिवर्तित कर दी उसकी टोप ने। क्या करता है मूर्ख, गोली किस दर्शक को लग, किसी दर्शक को लग जाएगी। अजीबोगरीब चोर की दहशत से दर्शकों में भगदड़ मच गई। भागो भागो! कमाल है, चोरी मैंने की और भागने की न पड़ी है। इसी पल हॉल में अन्य गार्ड्स ने प्रवेश किया था। सरेआम गुलाब चुराने आ पहुँचा और वह भी निहत्ता। पकड़ लो इसे, बचकर ना जाने पाए। मैं निहत्ता क्यों हूँ ये बात अभी समझ आ जाएगी तुम्हें। चोर को निहत्ता समझकर गार्ड्स ने उसे धर दबोचने की भारी गलती की थी। हतप्रभ गार्ड्स की पकड़ से छूटकर साबुन की बट्टी की तरह वो फर्श पर फिसलता चला गया। ओह, इसका शरीर तो बेहद चिकना है। हा, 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 हा। इस पर गोली चलाओ वरना वो निकल जाएगा। किंतु इतनी गति से फिसलते चोर पर निशाना लगाना मुश्किल ही नहीं, शायद असंभव ही था। धाय! चलाओ, खूब गोलियाँ चलाओ, मैं हाथ नहीं आने का। उधर द्वार से बाहर उसकी प्रतीक्षा में थी वह ठोकर। ताक! इस म्यूजियम की सुरक्षा की जिम्मेदारी इंस्पेक्टर स्पीड के कंधों पर है। इंस्पेक्टर स्पीड, जिसके प्रत्येक काम में गति होती है। तुझे इस बात की जानकारी पहले ही होनी चाहिए थी कि इस म्यूजियम में चोरी के बाद निकटवर्ती पुलिस स्टेशन में अलार्म बज उठेगा और तब इंस्पेक्टर स्पीड आ जाएगा, जिससे बचना तेरे लिए असंभव है। ओह ये क्या, ओ my God, इतना चिकना जिस्म। सस्पेंस का भूत इंस्पेक्टर स्पीड के चेहरों पर नाचने लगा था। इधर म्यूजियम से बाहर आकर चोर तेजी से एक और भागा जा रहा था। अब सबको पता चल गया होगा कि मैं निहत्ता चोरी करने क्यों आया था। लेकिन ये क्या, इस आकस्मिक बाधा को सहने को बिल्कुल भी तैयार न था चोर। उफ!
नीचे खुदी पड़ी मिट्टी पर धड़ाम से जाकर गिरा वह चोर। उफ! पाइपों के मध्य से निकली कौआ युवती kaanga ने उसे पुनः पकड़ने की चेष्टा की तो इस बार गुलब फंसा रह गया उसकी मुट्ठी में। ओह, गुलब वाली थैली उस विचित्र सी लड़की के हाथ में फंसी रह गई है, लेकिन अब अगर मैं यहाँ रुका तो इंस्पेक्टर मुझ तक पहुँच जाएगा। और मिट्टी के ढेर पर गिरने के कारण ढेर सारी मिट्टी मेरे शरीर पर चिपक गई है, जिससे मेरे शरीर के चिकनेपन में ज़बरदस्त कमी आ गई है। इस हालत में मैं इंस्पेक्टर स्पीड का मुकाबला नहीं कर पाऊंगा। फिलहाल भागने में ही भलाई है। फिर उस पाइप में इंस्पेक्टर स्पीड को मिला गुलब व कौए का काला पंख, जिसे देखकर उसके जहन में नाच उठी एक तस्वीर। कौए का पंख? इसका मतलब उस चोर की कौआ युवती ने पकड़ने की कोशिश की थी। गुलब उसके कारण ही चुराए जाने से बच सका है। पाइपलाइन में तेजी के साथ आगे बढ़ती kaanga के मस्तिष्क में भी इस वक्त इंस्पेक्टर स्पीड की छवि हावी थी। वह एक नेक इंसान है। हर बार उसका टकराव बुरे लोगों से होता है, इसलिए मैंने एक शैतान मानव को पकड़ने में उसकी मदद करने की चेष्टा की, मगर अफसोस वो मेरे हाथ न लग सका। इधर बदहवास से टकले चोर ने उस प्रयोगशाला जैसे कक्ष में प्रवेश किया। याहू, मैं कामयाब हो गया। फकीरा, फकीरा, कहाँ है तू प्रोफेसर के बच्चे? टकले चोर की आवाज़ सुनकर बड़ी तेजी के साथ पलटा फकीरा। ओ टिक्की, तू बड़े मौके पर आया यार, देख मैं सफल हो गया मैंने। पर पहले तू बता कि वो हीरा गुलब कहाँ है? वही तो बता रहा हूँ, पर तू सुने तब ना। तेरे बनाए केमिकल मोबिल सुपर को शरीर पर स्प्रे करने के बाद मैं चोरी करने में तो सफल हो गया था, मगर ऐन वक्त पर न जाने कहाँ से वह मुसीबत टपक पड़ी और मैं गुलब को खो बैठा। टिक्कू से बताता चला गया पूरी आप बीती। टिक्कू की असफलता की कहानी जानकर भी अद्भुत चमक थी प्रोफेसर फकीरा की आंखों में। तो गम ना कर टिक्कू, तेरे यार के हाथ एक ऐसी जादू की छड़ी लग गई है, अब कोई रुकावट तेरा रास्ता नहीं रोक सकती। तेरी कहानी मेरी समझ में नहीं आ रही। पहले तू अपनी आंखें बंद कर ले, फिर मेरी कहानी तेरी समझ में आ जाएगी। ले, कर ली मैंने अपनी आंखें बंद। अब खोल। आंखें तो खोल ली मैंने, पर तू कहाँ चला गया? बताता हूँ, पर तू अभी तक नंगा क्यों खड़ा है? ले ओवरकोट पहन ले। उफ, आंखें फाड़ कर क्या देख रहा है? ओवरकोट पहन ले। मगर तू कहाँ है और ये ओवरकोट उड़ कैसे रहा है? वह भी बता दूंगा, पर पहले मुझे टोप तो पहनने दे। आए, टोप भी हवा में तैर रहा है। हा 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 हा, ये टोप हवा में नहीं उड़ रहा, बल्कि मैंने पहना हुआ है। आगे आके हाथ आगे आगे, आगे बढ़ाकर मुझे छूकर देख, मैं तेरे सामने खड़ा हूँ। अरे हाँ, मगर तू तू मुझे दिखाई क्यों नहीं पड़ रहा? ये कमाल है मेरे अद्भुत स्प्रे डार्क टेन का, जो किसी भी चल अचल वस्तु के इर्द गिर्द उस प्रकाश को छिपा लेता है जो उस वस्तु से टकराकर सामने वाले की आंखों में प्रवेश कर उस वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है। इस प्रकाश के छिप जाने से सामने वालों की आंखों में उस वस्तु का प्रतिबिंब नहीं बनता और वह वस्तु अदृश्य हो जाती है। इस समय डार्क टेन के प्रभाव से मेरा प्रतिबिंब तेरी आंखों के रेटिना पर नहीं पड़ रहा, जिसके कारण तू मुझे नहीं देख पा रहा। कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा, खोपड़ी घूम रही है मेरी। सबको समझने के लिए तुझे आंख की जटिल प्रक्रिया को संक्षेप में समझना पड़ेगा।
देख टिक्कू, ये आँख की भीतरी संरचना। मनुष्य की आँख एक प्रकाशिक यंत्र होता है, इसका लेंस प्रोटीन से बने पारदर्शी पदार्थ का बना होता है। हमारी आँखें जिस वस्तु को देख रही होती हैं, उसका प्रतिबिंब लेंस के पीछे एक पर्दे पर बनता है, जिसे रेटिना या दृष्टि पटल कहते हैं। लेकिन इस प्रतिबिंब को रेटिना पर बनाने के लिए मुख्य भूमिका प्रकाश की होती है, तभी अंधकार में हमारी आँखें देख नहीं पाती। इसी सिद्धांत पर मैंने डार्क टेन नामक स्प्रे तैयार किया, जो किसी भी वस्तु पर पड़ रहे प्रकाश को ढक लेता है और सामने वाले की आँखों से उस वस्तु को अदृश्य कर देता है, ठीक मेरी तरह। लेकिन दिन में तो वो परछाई के रूप में फिर भी दिखाई पड़ेगा ही नहीं दिखाई पड़ेगा, क्योंकि इसके लिए मैंने डार्क टेन में रेडियम प्रयोग किया है और रेडियम की विशेषता है कि वो दिन में दिखाई नहीं पड़ता। हाँ, डार्क टेन के प्रयोग के बाद तुझे गहन अंधकार से बचना होगा, क्योंकि रेडियम अंधकार में चमकता है। अविश्वास से फटी जा रही थी टिक्कू की आँखें। तो क्या मैं भी अदृश्य हो सकता हूँ? बिल्कुल हो सकता है, लेकिन पहले तू जरा डार्क टेन की काट यानी डार्क टू का स्प्रे मुझ पर कर दे, ताकि मैं फिर से तुझे दिखाई पड़ने लगूं। डार्क टू के स्प्रे के बाद दिखाई पड़ने लगा प्रोफेसर फकीरा। तूने तो कमाल कर दिया फकीरा। असली कमाल तो अब तुझे करने हैं अदृश्य रूप में। हंगामा तो अब तुझे मचाना है टिक्कू, ताकि सारी दुनिया दंग रह जाए। इंस्पेक्टर स्पीड उछल पड़ा वह समाचार सुनकर। क्या टीपू सुल्तान की कलात्मक, ऐतिहासिक और बेशकीमती कुर्सी की चोरी की जाने वाली है? तुम कौन बोल रहे हो? तुम्हें ये सब कैसे पता? इसलिए क्योंकि मैं ही वह चोरी करने वाला हूँ और मैं हूँ काला चोर। <laughs> सूचना के ठीक एक घंटे के अंदर ही इंस्पेक्टर स्पीड पहुँच चुका था टीपू सुल्तान संग्रहालय के सिक्योरिटी चीफ मिस्टर ब्राउन के सामने। नामुमकिन, ये चोरी हो ही नहीं सकती। मौजूदा सुरक्षा व्यवस्था को चीर कर चोर तो क्या एक चींटी भी उस ऐतिहासिक कुर्सी के निकट नहीं पहुँच सकती। ये बात तो वह चोर भी जानता होगा मिस्टर ब्राउन, लेकिन फिर भी उसने चोरी कर लेने का दावा किया है। मेरे पास चोर के दिए समय की गुजर जाने तक की कमी कुर्सी की सुरक्षा का चार्ज अपने हाथ में लेने का कमिश्नर साहब का विशेष आदेश है। ओह, इस आदेश के तहत आपको भी मेरी हर संभव मदद करनी होगी और सर्वप्रथम मुझे उस कुर्सी की सुरक्षा व्यवस्था की जानकारी देनी होगी। ठीक है इंस्पेक्टर स्पीड, मैं आपको पूरी व्यवस्था के बारे में बताता हूँ। प्रोजेक्टर के पर्दे पर दृश्य प्रेषित होने लगे। यह है टीपू सुल्तान की वह ऐतिहासिक कुर्सी जो आज भी उसी दीवाने खास में रखी है जहाँ तुलसान सुल्तान साहब अपनी सभा किया करते थे। इस दीवाने खास की दीवार पाँच फुट मोटी कंक्रीट व पत्थरों की बनी है, यानी यह अभेद्य है। दी, दीवाने खास के भीतर जाने का एक ही द्वार है जो बीस टन स्टील का बना है और उस पर दो ब्लैक कमांडो हर वक्त तैनात रहते हैं। दीवाने खास के सामने बनी गैलरी में दो कमांडो दिन रात अलर्ट रह अलर्ट रहते हैं। टक टक टक। इस गैलरी से होकर उस कक्ष की ओर जाता है वह रास्ता जो की रूम के नाम से जाना जाता है। इसी कक्ष में है दीवाने खास के उस विशेष द्वार को खोलने व बंद करने की चाबी। विशेष प्रकार के इस चाबी नुमा मैकेनिज्म की विशेषता यह है कि जब तक प्रत्येक गरारी सही स्थान पर फिट नहीं होगी, दरवाज़ा नहीं खोला जा सकता। इस सब के बावजूद भी अगर कोई अंदर पहुँच जाएगा तो अंदर लगे ऑटोमेटिक कैमरे ऑटोमेटिक कैमरे अपने आप चालू हो जाएँगे और अलार्म बज उठेंगे।
मिस्टर ब्राउन ने विजयी मुस्कान के साथ प्रोजेक्टर का स्विच ऑफ़ किया और इंस्पेक्टर स्पीड की ओर देखा। क्या अब भी आप कहेंगे कि चोर चोरी करने में सफल हो जाएगा? असंभव। खैर, मिस्टर ब्राउन, अंदर की व्यवस्था से मैं संतुष्ट हूँ और बाहर की व्यवस्था के लिए पुलिस के आदमी संग्रहालय के चप्पे चप्पे पर तैनात है। अब देखना यह है कि चोर चोरी कैसे करता है। उसी समय म्यूज़ियम के बाहर पंखों की तीव्र फड़फड़ाहट का स्वर सुनकर चौंक उठे रक्षा प्रहरी। स्वर उस ओर से उभरा है। मैंने अंतिम क्षणों में किसी को वृक्ष में जाते देखा है। क्या पता कोई मोर इत्यादि हो। थाए! हवाई फायर करो, अभी पता चल जाएगा। फायर की प्रतिक्रिया स्वरूप वृक्ष के पत्तों से उछला हुआ जिस्म जिसे देखकर सबकी आँखें चुदिया गई। पंखों वाली लड़की, ये तो उड़ रही है। कहीं यही तो वे चोर नहीं है। kaanga भी हतप्रभ थी। मैं तो भोजन की तलाश में इधर आई थी। उफ, लगता है फिर गलत लोगों में फंस गई हूँ। इधर गोली की आवाज़ से बाहर की ओर लपक पड़े थे इंस्पेक्टर स्पीड और मिस्टर ब्राउन। गोली की आवाज़ बाहर से आई है। चोर ने भी इन्हीं दो घंटों में चोरी करनी है, लेकिन क्या बाहर चली गोली उसकी एक्टिविटी को दर्शा रही है? क्या हुआ? गोली क्यों चलाई तुमने? उस पेड़ पर एक विचित्र कौए जैसी पंखों वाली लड़की छिपी थी सर, शायद वही चोर है। वो उधर म्यूजियम की छत की ओर गई है। इंस्पेक्टर स्पीड के मस्तिष्क में नाच उठा kaanga का चेहरा। कौए जैसे पंखों वाली लड़की, हो ना हो वह वही काग युवती होगी। कोई उस पर गोली नहीं चलाएगा, मैं देखता हूँ उसे। पर संग्रहालय के लोहे के बड़े गेट पर खड़े गार्ड्स एकाएक चौंक उठे थे। लगता है भूकंप आ रहा है, गेट हिल रहा है। भूकंप आता तो ज़मीन भी हिलती, सिर्फ गेट क्यों हिल रहा है? गेट यूँ ही नहीं हिल रहा था। <laughs> भीतर जाने के लिए गेट के ऊपर से ही चढ़कर जाने में क्या बुराई है? एकाएक हिलना शुरू हुआ था। जैसे गेट ने एकाएक हिलना शुरू किया था वैसे ही गेट बंद हो गया। कमाल है, अंदर बताएँ क्या? क्या बताएँगे? गेट हिल रहा था। <laughs> फकीरा का भी जवाब नहीं, मुझे इस चोरी करने से कोई नहीं रोक सकता। संग्रहालय के मुख्य द्वार से गुजर गया हवा का एक तीव्र झोंका। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई अंदर गया है। सिर्फ लगने से क्या होता है, मैं जानता हूँ कि अंदर कोई नहीं गया। अदृश्य टिक्कू की अगली मंजिल थी की रूम। की रूम पर एक गार्ड मुस्तैद खड़ा है। इसे बेहोश करने के लिए मुझे अपनी कलाई तक के हाथ कलाई तक के हाथ पर डाक टू स्प्रे करना होगा। हा हा हा। भय से घिग्गी बन गई उस गार्ड की। क, क, कटा हुआ हाथ। <laughs> दूसरे ही पल उसका बेहोश जिस्म फर्श पर पड़ा था। हवा में तैरते हाथ में थमी वह चाबी की रूम के की होल में घूमी। क्लिक! दरवाज़ा पहले खुला, फिर बंद हो गया। अंदर आने के बाद ही टिक्कू ने अपना सदृश हाथ डाक टेन की सहायता से पुनः अदृश्य कर लिया था।
अब दीवाने खास का द्वार खोलने के लिए मुझे प्रत्येक गरारी को उसके सही स्थान पर फिट करना है। गरारियों को उनके यथा स्थान पर यथा स्थान पर फिट करने की टिक्कू की कोशिशें जारी हो गई। ये कुछ बड़ी है, यहाँ कोई दूसरी गरारी लगेगी। इधर बाहर पड़े बेहोश गार्ड ने हंगामे का ऐलान कर दिया। इसे क्या हुआ? की होल से की रूम में झांकते ही स्तब्ध हो उठा वह। उफ, सभी गरारियां यथास्थान फिट हैं और अपने आप घूम रही हैं। ओ माय गॉड! इसी पल एक झटके से खुल गया दरवाज़ा और हतप्रभ गार्ड भीतर जा गिरा। उफ, बेचारा जरूर गरारियों को अपने आप चलते देखकर भौचक्का हो रहा होगा। गार्ड के कुछ सोचने समझने पूर्वी दरवाज़ा पुनः एक झटके के साथ बंद हो गया। कौन है? कौन है यहाँ? दरवाज़ा खोलो। अच्छा हुआ जो मैंने एक गरारी को निकाल लिया था, अन्यथा वह गार्ड गरारियों को वापस घुमाकर दीवाने खास का द्वार बंद कर सकता था। अब इस गरारी को भी अदृश्य करके यहाँ छुपा देता हूँ ताकि कोई ढूंढ ना पाए। इधर दीवाने खास के मुख्य द्वार पर तैनात गार्ड स्तब्ध थे। दरवाज़ा खुल रहा है, कोई की रूम से दरवाज़ा खोलने की चेष्टा कर रहा है। आश्चर्य है, कोई बिना किसी हंगामे के की रूम तक कैसे जा पहुंचा? दरवाज़ा खुलने के साथ ही गूंज उठा अलार्म। मैं की रूम जाकर देखता हूँ। मुझे कोई उधर आता दिखा तो मैं उसे फौरन गो, फौरन गोली मार दूंगा। मगर आने वाला तो आ चुका था। <laughs> मार गोली, मार मार, मैं अंदर जा रहा हूँ। द्वार खोलते ही ऑटोमेटिक कैमरे फिल्म्स के प्रत्येक हिस्से पर कुर्सी और उसके इर्द गिर्द के क्षेत्र की तस्वीरें उतारने में लगे थे। अद्भुत कुर्सी है, वाह! अंतर्राष्ट्रीय चोर बाजार में इसकी कीमत करोड़ों रुपए या करोड़ों डॉलर हो सकती है। अब मुझे इस कुर्सी पर डार्क टैन छिड़क कर इसे भी गायब करना है। पहरे पर मुस्तैद खड़े गार्ड की आंखें मानो अपने कटोरों से बाहर निकलने लगी। टीपू की कुर्सी कहाँ गई? टीपू की कुर्सी, टीपू की कुर्सी ये रही मेरे पास। <laughs> हैरान खड़े गार्ड को उसने जड़ी एक चपत। बेवकूफ, जल्दी कर, अपने चीफ को चोरी की सूचना दे। भूत! दहशत में डूबे खड़े गार्ड के आसपास का फर्श अचानक ही गीला होता चला गया। अलार्म की आवाज़ सुनकर kaanga की तलाश छोड़ दीवाने खास की ओर दौड़ पड़े थे इंस्पेक्टर स्पीड और मिस्टर ब्राउन। यह अलार्म तो दीवाने खास का मेन डोर खुलने पर बजना था। क्या हुआ? अलार्म कैसे बजा? टीपू की कुर्सी चोरी हो गई सर। क्या? ओ माय गॉड, कैसे? इसी पल kaanga की निगाहों से गुजरा वह चेहरा भी। यह तो वही शैतान मानव है। इसने एक सिंहासन को उठा रखा है, मगर ये मुझे अन्य मानवों की अपेक्षा धुंधला क्यों दिखाई पड़ रहा है? <laughs> अब मुझे गेट खुलवाना पड़ेगा क्योंकि भारी कुर्सी सहित मैं गेट पर नहीं चढ़ सकता। इसका मतलब ये यहाँ भी कोई गड़बड़ करने जा रहा है और शायद इसे ही पकड़ने के लिए वह नेक इंसान भी यहाँ पहुँचा हुआ है जिसने अभी अभी मेरी जान बचाई है। नेक इंसान मतलब इंस्पेक्टर स्पीड। उस नेक इंसान की मौजूदगी में मुझे अग्नेयास्त्रों का कोई भय नहीं, लेकिन ये क्या, अन्य मानव और शैतान मानव द्वारा की जा रही शैतानी को अचरज भरी निगाहों से ऐसे देख रहे हैं जैसे वो उन्हें दिखाई नहीं पड़ रहा हो। मेरी गन!
गोलियों से गूंज उठा वातावरण। तर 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 तर। गेट की कुंडी की धज्जियाँ ही उड़ा देता हूँ। उफ, स्टेन गन से अपने आप गोलियाँ चल रही हैं। यह दृश्य देखने वालों में इंस्पेक्टर स्पीड व सिक्योरिटी चीफ मिस्टर ब्राउन सहित अन्य कमांडोज और पुलिस कर, कर्मचारी भी थे। ओ माय गॉड, आँखों पर विश्वास नहीं हो रहा है। स्टेन गन हवा में उड़ रही है और उसे स्वयं ही गोलियाँ चल रही हैं। इसी पल स्टेन गन हत्ते की ओर से पूरी ताकत के साथ इस गार्ड की छाती से टकराई। मुँह खोले मत खड़ा रहे, मक्खी या मच्छर घुस जाएगा। ले पकड़ अपनी स्टेन गन। आ! ओह, वो नेक इंसान उसे रोक क्यों नहीं रहा? उठो या भूत है साहब। गेट खुलता देख इंस्पेक्टर स्पीड का रिवॉल्वर उसके हाथ में आ गया। रुको, कौन हो तुम? ठहरो वरना मैं गोली चला दूँगा। इसकी गोली निशाने पर तो तब लगेगी ना जब मैं इसे दिखूँगा। गेट को पूर्वता खुलता देख चीख पड़ा इंस्पेक्टर स्पीड। फायर! ता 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 ता। अरे बाप रे, कुर्सी की ओट लेता हूँ। चैम्बर्स में लोडेड तमाम गोलियाँ खत्म होने के बाद ही शांत हुई थी सबकी गनें। गोलियाँ या तो गेट से टकराई हैं या फिर बाहर सड़क से गुजर गई हैं। ये दो गोलियाँ गेट के अंदर कैसे रुक गईं? या तो ये किसी अदृश्य वस्तु से टकराई हैं या फिर ओह, कहीं कुर्सी से तो नहीं। इस जगह से जल्दी से निकलना चाहिए मुझे। गेट को पार करते टिक्कू के सामने आ गई वह यानी kaanga. मैं समझ चुकी हूँ कि ये किसी खास वजह से ये शैतान मानव शेष मानवों को दिखाई नहीं पड़ रहा है। ये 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 तो वही है, मगर ये है कौन? अगर इस समय कुर्सी को ले जाने की जल्दी ना होती तो मैं इससे अपना पिछला बदला ले लेता। काव काव, तुम यहाँ से नहीं जा सकते शैतान। ओह, इसने मेरी कलाई कैसे पकड़ ली? मैं इसे दिखाई कैसे पड़ गया? आगे बढ़ता इंस्पेक्टर स्पीड रुक गया। कौआ लड़की इतनी क्रोधित क्यों है? ऐसा लग रहा है ये किसी से लड़ रही है। क्रोधित kaanga ने हाथ झटक कर उसे कुर्सी सही सड़क पर उछाल फेंका। तेरे जैसे एक दुष्ट प्रवृत्ति के शैतान प्राणी के कारण ही आज मैं पृथ्वी पर भटक रही हूँ। उफ नहीं। कुर्सी व टिक्कू के सड़क पर टकराने के तेज स्वर गूंजे। किसी चीज के सड़क पर टकराने के ये स्वर कैसे थे? किससे लड़ रही है ये कौआ लड़की? ये ये विचित्र लड़की मुझे देख पा रही है और उफ, इसकी बोली कौए जैसी। मंजिल के निकट पहुंचकर यह हार मुझे बर्दाश्त नहीं होगी। अपनी सफलता के लिए मुझे इस लड़की से पीछा छुड़ाना होगा। आ! फिर जब तक kaanga उठकर खड़ी होती, टिक्कू उस ऐतिहासिक कुर्सी को उठाकर कार की छत पर पटक चुका था। मगर ये मुझे देख कैसे पा रही है जबकि कोई अन्य मुझे नहीं देख पा रहा? रहस्य अजीब अजीब रहस्य है ये। इसी पल एक और अद्भुत झटका लगा टिक्कू को। का का, मैं तुझे बचकर नहीं जाने दूँगी शैतान। उफ, उड़ने वाली, पंख वाली और कौए जैसी वाली आवाज वाली लड़की, मेरी राह मत रोक मूर्ख लड़की। आ! हवा के झोंके के समान कार में समा गया टिक्कू और इसी पल कार के दरवाजे के बंद होने की ध्वनि सुनकर उछल पड़ा इंस्पेक्टर स्पीड। ये तो कार के दरवाजे के बंद होने की आवाज़ है।
फिजा में उड़ा कार के साइलेंसर से छूटा काला धुआँ। कार स्टार्ट होने की आवाज़, धुआँ। यहाँ अदृश्य कार है, उफ। कार अदृश्य कार के ऊपर आकर गिरा हूँ मैं, उफ, आ। कार का कोई हिस्सा पकड़ने में कामयाब न हो पाया इंस्पेक्टर स्पीड और डिग्गी के ऊपर से फिसल कर वापस सड़क पर जा गिरा। उफ। इधर kaanga ने भी कार की चपेट में आने से बचने के लिए ऊँची उड़ान भरने की भरपूर चेष्टा की, मगर धड़ाक बच गई कमबख्त, वरना इसे तो मैं निश्चित ही कुचल डालता। इसने तो मेरी सफलता के परखच्चे ही उड़ा दिए थे। इधर इंस्पेक्टर स्पीड ने धुएँ से कार का अनुमान लगाकर कई फायर कर कार पर झोंक मारे, धड़ा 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 धड़ा। लेकिन कार की ओर से सिर्फ़ शीशा टूटने की आवाज़ ही उभरी थी। अदृश्य कार, अदृश्य आदमी, अदृश्य कुर्सी, आखिर कोई अदृश्य कैसे हो सकता है? उफ। तत्पश्चात इंस्पेक्टर स्पीड लपका kaanga की ओर। ये कौवा लड़की उस अदृश्य चोर वो उसकी कार को देख पा रही थी, मगर कैसे? kaanga के इर्द गिर्द आ जमा हुए अन्य सभी। ये लड़की कौन है इंस्पेक्टर स्पीड? एक विचित्र कौवा लड़की, मैं काफ़ी समय से इसके बारे में जानना चाहता हूँ। जीप जीप लाओ, फ़िलहाल इसे हॉस्पिटल पहुँचाना होगा। मगर उस चोर का क्या होगा? टीपू सुल्तान की ऐतिहासिक कुर्सी वापस कैसे आएगी? दोनों को खोजना मेरा काम है मिस्टर ब्राउन, आप चिंता मत कीजिए। चलो राम सिंह। इंस्पेक्टर स्पीड के आदेश पर बंदूक से छूटी गोली की तरह जीप सड़क पर भाग निकली थी। कार की टक्कर से घायल है ये, इसे बचाना होगा मुझे। इसका रहस्य कब से जानने की कोशिश में लगा हुआ हूँ मैं, और अब तो ये उस रहस्यमय चोर को पकड़वाने में मेरी भारी मदद कर सकती है। टिक्कू और प्रोफेसर फकीरा टीपू सुल्तान की उस बेशकीमती कुर्सी को ऐसे देख रहे थे मानो ताजमहल सामने आ खड़ा हुआ था। फकीरा, तेरा आविष्कार डाक टेन निसंदेह लाजवाब है, मगर इसके प्रभाव से अदृश्य चीज़ों को एक शख्स देख सकता है। हाँ फकीरा, और ये वही शख्स है जिसके कारण गुलब मेरे हाथ से निकल गया था। उसी के कारण आज मेरी जान जाते जाते रह गई। इंस्पेक्टर की चलाई गोली कार का शीशा तोड़कर मेरे कान के पास से सरसराती हुई गुजरी थी। टिक्कू बताता चला गया सारी दास्तान। सब कुछ जानकर हैरत से मुँह भाड़ सा खुला रह गया था प्रोफेसर फकीरा का। कौवे जैसी आवाज़ वाली उड़ने वाली कौवा युवती, ये तो क्या बक रहा है टिक्कू? बक नहीं रहा, हकीकत बयान कर रहा हूँ। अगर तू सच कह रहा है तो तुझे इस स्थिति से बचना होगा टिक्कू, क्योंकि वह युवती फिर सचमुच कौवा है। क्योंकि कौवे बाज और गिद्ध जैसे पक्षियों की आँखों में शंकु नाम की कोशिकाएँ अधिक होती हैं। शंकु नाम की कोशिकाएँ रंगों के अनुरूप प्रतिक्रिया करती हैं। इन रंगों के आधार पर ही वह कौवा युवती तुम्हारी धुंधली आकृति देख पाई होगी। अब तुझे अगली चोरी गुप्त रूप से करनी होगी। संपूर्ण सिटी हॉस्पिटल की इमारत एकाएकी किसी कौवे की कर्कश ध्वनि से गूंज उठी। उस स्वर की अस्पताल के अंदर क्या प्रतिक्रिया हुई ये तो पता नहीं, मगर वायुमंडल में इस स्वर की ज़बरदस्त प्रतिक्रिया हुई थी। काव काव काव। अस्पताल की छत पर मंडराने लगे सैकड़ों कौवे, और छत पर ही क्यों, अस्पताल तक में प्रवेश कर गए वे कौवे। काव काव काव। खलबली मचना स्वाभाविक था। सबके सब अस्पताल में प्रवेश कर रहे हैं। इतने सारे कौवे, उफ, ज़रूर इनका कोई साथी घायल होगा और ये डॉक्टर को किडनैप करने आए हैं। भागो, अगर इन्होंने हम पर हमला कर दिया तो मुसीबत आ जाएगी।
कौओं की मंजिल वह आपात चिकित्सा कक्ष था। काव! भागो, कौओं की फौज कहाँ से आ गई? आपात चिकित्सा कक्ष में मौजूद उस नर्स को अपनी गलती का एहसास दरवाज़ा खोलने के बाद हुआ। काव काव, उफ! गजब की चमक आ गई थी kaanga की खूबसूरत आँखों में। काव काव, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। मुझे इस कैद से स्वतंत्र कराओ। मैं कागलोक की राजकुमारी kaanga हूँ। काव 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 काव, हम तुम्हारी पुकार सुनकर ही आए हैं। काव काव, उसे रोको, वह मेरे बंधन खोल सकती है। काव काव। क्षण भर में ही बन गई कौओं की दीवार। ये मुझे रोकना चाहते हैं, उफ। ये कौए मुझे उस कौआ युवती की ओर खींच रहे हैं। शायद ये सब कौए उसे छुड़ाना चाहते हैं और अपनी जान बचाने के लिए मुझे इसके बंधन खोलने होंगे। उफ, इंस्पेक्टर स्पीड कहाँ से ले आया इस मुसीबत को? इधर सूचना पाते ही इंस्पेक्टर स्पीड वहाँ आ पहुँचा था। इन कौओं को प्रेशर पाइप द्वारा पानी की मोटी धारों से दूर रखकर उस कौआ युवती तक पहुँचाया जा सकता है, पहुँचा जा सकता है। क्योंकि अगर इन कौओं का हमला kaanga के लिए है तो हो सकता है कि एक बार फिर मैं उस कौआ युवती से दूर हो जाऊँ। इसी पल कौओं की इस हरकत का हाथ सा रह गया इंस्पेक्टर स्पीड। ओह, शैतान कौओं ने मिलकर पाइप काट दिया है। कौओं की फौज के साथ बड़ी शान के साथ बाहर निकली kaanga। काव काव, मुझे यहाँ से ले चलो तुरंत। kaanga को उठाए हुए आंधी की तरह गुजर गए कौए। काव काव काव, उफ नहीं। और किसी में भी साहस ना हुआ था उस विशाल सेना से मुकाबले का। सड़क पर दौड़ पड़ी थी इंस्पेक्टर स्पीड की जीप। आपात कक्ष में उसे मैंने इसलिए बंधवाया था ताकि वह कहीं वह फिर से उड़ न जाए, पर शायद मेरी इस हरकत से वह कौआ युवती कुशित हो कुशित हो उठी होगी और उसी की पुकार पर ये सैकड़ों कौए उसकी मदद को आ पहुंचे होंगे। वो अपने वाहन पर शायद मेरा पीछा कर रहा है। खिड़की पर हुई इस आहट को सुनकर प्रसन्नता से खेल गया, खिल उठा बबलू का चेहरा। दीदी आप? मैंने कौए के झुंड को दूर भेज दिया ताकि वो मानव मेरा पीछा यहाँ तक न कर सके। आप कहाँ चली गई थी दीदी? आप मुझसे मिलने भी नहीं आई। आपके बिना रात को मुझे बहुत डर लगता है। मासूम बच्चे मुझे अच्छे लगते हैं। और, और ये क्या, आपके वस्त्र कैसे फट गए? आपको ये चोटें कैसे लगी? ये मेरी चोटों से परेशान हो रहा है। काश पृथ्वी के प्रत्येक मानव का हृदय इस बालक जैसा कोमल होता। बबलू के विषय में जानने के लिए पढ़ें kaanga सीरीज का एक और पूर्व प्रकाशित रोचक कॉमिक्स पापा के हत्यारे, जो कि चैनल पे अपलोड है और आपको kaanga की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। बबलू खींच कर ले जाने लगा kaanga को। मेरे साथ आओ दीदी, ये मुझे कहाँ ले जाना चाहता है? बबलू ने खोल दी कपड़ों से भरी वह अलमारी। दीदी ये देखो, ढेर सारे कपड़े, ये सब मम्मी ने खुद बनाए थे। आप इनमें से कोई भी ड्रेस पहन सकती हो। वस्त्र? पृथ्वी पर अपनी पहचान छुपाने के लिए यह वस्त्र मेरे लिए वरदान साबित हो सकते हैं। दीदी ये है बाथरूम, जहां आप वस्त्र पहन सकती हैं। तभी ट्रन, अरे बाप रे, आया आया आ गई। पापा के बाद पुलिस अंकल ने मेरी देखभाल का भार उस मोटी को सौंप दिया है।
भीतर प्रवेश किया उस थुल थुल काया ने। किससे बात कर रहे थे? कौन आया यहाँ? न, नहीं, उस तरफ़ नहीं। क्लिक, चुप करो, देखने दो मुझे। इसी पल kaanga की कांव कांव के साथ ही गूंज उठी आया की दहशत से भरी चीख, कांव कांव दम से गूंजी गिरने की जोरदार आवाज़। जल्दी से बाहर आ जाओ दीदी, मोटी आया तुझे देखकर, तुम्हें देखकर बेहोश हो गई है, एक चूहे से भी डरती है ये। बाथरूम से बाहर कदम रखा उसने। कांव कांव। वाह दीदी, आप इस ड्रेस में बहुत सुंदर दिखाई पड़ रही हैं। इन वस्त्रों में मुझे कुछ असुविधा तो हो रही है, किंतु इस समय यह पोशाक मेरे बहुत काम आ सकती है। और ये इतनी पतली है कि मेरी मुट्ठी तक में समा जाए। ज़रूरत पड़ने पर मैं इसे उतार कर उड़ान भी भर सकती हूँ। आज से मैं आपको कौआ दीदी कहूँगा। और हाँ, मैंने अपनी आया के लिए ये नोट छोड़ दिया है, क्योंकि अब हम दोनों अजायब घर की सैर को चलेंगे। इधर इंस्पेक्टर स्पीड कौओं का पीछा करता हुआ इस वन में जा पहुँचा था। धोखा, वह कौआ युवती इस झुंड में नहीं है। एक स्थान पर आकाश से एक इमारत की छत तक कौओं की पूरी दीवार सी बन गई थी। वह कौआ युवती ज़रूर वहीं पर गायब हुई होगी, क्योंकि उसके बाद कौआ कौए पुनः झुंड में उड़ने लगे थे। ओह, मैं उसकी चाल ना समझ सका। लेकिन अगर अब मैं ठीक सोच रहा हूँ तो वह मुझे एक स्थान पर मिल जाएगी। जल्दी इंस्पेक्टर स्पीड अपनी मनोवांछित जगह पर था। बबलू कहाँ है? बबलू तो चला गया साहब, और ये छोड़ गया है। इधर kaanga के साथ बबलू प्रवेश कर रहा था अजायब घर में। इन वस्त्रों में मेरी शारीरिक विचित्रता काफ़ी हद तक छिप गई है। मानवों की भीड़ में भी मैं अपनी पहचान छिपा पा रही हूँ, और यही सब देखने के लिए ही मैं इस बालक के साथ यहाँ आई थी। उफ, कैसी विचित्र जीवाकृति है। डरो मत कौआ दीदी, चमड़े द्वारा निर्मित ये डायनासोर की कलाकृति है। डायनासोर लाखों बरस पूर्व खत्म हो चुके हैं। और दीदी, मानव का विकास कैसे हुआ, यह कलाकृतियाँ इस बात को दर्शा रही हैं। न जाने क्यों आज मुझे कागलोक की बहुत याद आ रही है। इधर बाहर शुरू हो चुकी थी बरसात, जिसके कारण अजायब घर के दर्शकों का प्रवेश कम हो गया था। लेकिन फिर भी दो जोड़ी कदमों के निशान फर्श पर आगे बढ़ रहे थे। आए, फर्श पर जूतों के निशान कहाँ से बन रहे हैं? जूतों के निशान ऐसे ही वहाँ नहीं बन रहे थे। ओह, फर्श पर बन रहे मेरे गीले जूतों के निशान उस गार्ड को चौंका रहे हैं। ये जूते ही उतार कर फेंक देता हूँ। टिक्कू की वह हरकत गार्ड को बंटाधार करने के लिए काफी थी। बब्बूत। सर्वाधिक भीड़ जमाती उस स्पॉट पर जहाँ प्रदर्शित थी राजा आमेट की सोने की अशर्फियों से बनी पोशाक। वाह, अद्भुत पोशाक है ये तो। तभी इसकी सुरक्षा के लिए चारों ओर गहराई में तेजाब भर दिया गया है।
इधर उस अदृश्य हाथ में दिखाई पड़ रही थी लोहे की वह अदृश्य बॉल। ज़रूरत की अपनी सारी वस्तुएँ मैं साथ लेकर ही आया हूँ, जैसे लोहे की ये भारी बॉल, लेकिन निर्विघ्न रूप से अपना काम करने के लिए भीड़ को यहाँ से हटाना ज़रूरी है। और इसके लिए कुछ क्षण के लिए अगर लोगों को अजायब घर में चलती फिरती टांग दिखाई दे जाए तो कैसा रहेगा? टिक्कू ने लगाया एक खौफनाक अट्टहास। हा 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 हा। टांग, कटी टांग, भूत की टांग। भागो, अजायब घर में भूत है, उफ। इधर लोहे का इधर लोहे का गोला तीव्र गति के साथ शीशे के चैम्बर से टकराया। खना। अब मेरा काम अपेक्षाकृत काफ़ी आसान हो गया है। टिक्कू अपनी टांग पर डार्क टेन छिड़क कर टांग को पुनः अदृश्य कर चुका था। जगमगाती पोशाक की ओर झपटा हुआ मज़बूत और अदृश्य कांटा। सुश! कुछ ही देर में यह पोशाक मेरे अधिकार में होगी। हा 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 हा। हवा में वो उठती चली गई आमेट की अशरफियों से बनी वह दुर्लभ पोशाक। इसी पल हतप्रभ रह गई kaanga व बबलू की आँखें जो अजायब घर के एक अन्य स्थान से अभी अभी वहाँ पहुँचे थे। उफ, ये राजा आमेट की पोशाक हवा में आप अपने आप कैसे उड़ रही है? ओह, ये तो वही शैतान है। kaanga निगाह, kaanga की निगाहें उस ओर उड़ गईं जिधर से भागा जा रहा था इंस्पेक्टर स्पीड। ओह, वह नेक इंसान मुझे पहचान लेगा, मुझे यहाँ नहीं रुकना चाहिए। इधर टिक्कू के हाथ में आ चुकी थी डार्क टेन की स्प्रे बोतल। इस पोशाक पर स्प्रे करके इसे फौरन अदृश्य करना ज़रूरी है। और वह दृश्य देखकर इतनी जोर से उछला कक्ष में प्रवेश करता इंस्पेक्टर स्पीड की छत से टकराते टकराते बचा था। ओह, अब समझ में आ गया कि अजायब घर में कैसा भूत आया हुआ है। उसी समय आधी से अधिक पोशाक पर डार्क टेन स्प्रे हो चुका था, जब इंस्पेक्टर के मजबूत हाथ उस पर जम गए थे। मैं तुझे ये पोशाक चुराकर नहीं भागने दूँगा शैतान चोर। ओह, ये यहाँ भी आ पहुँचा। टिक्कू के एक हाथ ने घूसे की शक्ल बदल डाली और इससे पीछे छुड़ाना होगा। धड़ाक! चोर मेरी दाईं ओर है। इंस्पेक्टर पोशाक पकड़े पकड़े ही हवा में घूमा और उसकी किक पूरी शक्ति के साथ टिक्कू के कूले से टकराई। उफ! जवाब में टिक्कू के सिर की भरपूर टक्कर अपने चेहरे पर सहनी पड़ी इंस्पेक्टर स्पीड को। फड़ा! उफ! इसके हाथ तो शिकंजे की भांति कस गए हैं पोशाक पर। टिक्कू ने फुर्ती के साथ बाहर निकाल लिया वह कांटा और इंस्पेक्टर स्पीड के हाथ में पैवस्त कर दिया। खचाक! आ! मुझे जाने दे इंस्पेक्टर। बिलबिला कर पोशाक छोड़ बैठा इंस्पेक्टर स्पीड। इसी पल का भरपूर लाभ उठाकर टिक्कू ने किक जड़कर दूर उछाल दिया इंस्पेक्टर स्पीड को। किक! उफ! इंस्पेक्टर स्पीड मौत के मुँह पर आ टंगा। ओह, रेलिंग की रस्सी में पाँव ना अटक जाता तो तेजाब में जाकर गिरता मैं। उफ! अंकल! बबलू पर पड़ गई थी तभी इंस्पेक्टर स्पीड की निगाहें। ब-, बबलू, तो तुम्हारी दीदी कहाँ है? वो देख सकती है उस अदृश्य चोर को। अब तक दम साधे लड़ाई देखते बबलू का ध्यान प्रथम बार अपनी दीदी की ओर गया था, जो रहस्यमय तरीके से वहाँ से गायब हो चुकी थी। कौआ दीदी, पुलिस अंकल, उफ, कहाँ चली गई तुम?
परे पोशाक को पूर्ण रूप से अदृश्य करने के बाद मुख्य द्वार की ओर भाग पड़ा टिक्कू। इंस्पेक्टर की बातों से लगता है वह कौआ लड़की भी यहीं कहीं है। उफ, पहले ही काफ़ी बाधाएँ आ चुकी हैं, अब कहीं वह मुसीबत भी ना आ जाए। इसी पल बड़ी तीव्र गति के साथ हवा में उछली मानव के विकास को प्रदर्शित करती वह मूर्ति। तुझे रोकने के लिए मुझे एक कलात्मक मूर्ति को तोड़ना पड़ा शैतान। काव काव। kaanga ने उठा लिया वह प्राचीन लोहे का रतन जड़ित मुगदर और उस नेक इंसान पर हाथ उठाने का दंड तो तुझे देकर ही रहूँगी शैतान। राजा आमेट की भारी भरकम पोशाक की वजह से मैं इसका मुकाबला नहीं कर सकता, मुझे यहाँ से भागना होगा। टिक्कू को भागते देख kaanga ने उस मूर्ति के गले से खींच लिए मोतियों की माला। तुझे रोकने के लिए माला भी काम आ सकती है। सचमुच माला से निकलकर फर्श पर फैलकर उन मोतियों पर पांव पड़ते ही बुरी तरह से फिसलता चला गया टिक्कू। ओ नो! इधर बबलू ने कसकर पकड़ लिया था इंस्पेक्टर स्पीड का पांव। पुलिस अंकल, रेलिंग उखाड़ रही है। इधर चीख पड़ा बबलू, दीदी दीदी जल्दी आओ। kaanga का ध्यान बबलू की ओर आकर्षित हुआ। उफ, उस नेक इंसान की जान खतरे में है और इतना मौका टिक्कू के लिए पर्याप्त था। भाग ले टिक्कू बेटा, फिर यह मौका नहीं मिलेगा। इसी पल इंस्पेक्टर स्पीड के बोझ से रेलिंग पूरी ही उखड़ गई थी। कड़ाक! लेकिन ऐन वक्त पर इस पंजे के शिकंजे में आ फंसा वह पांव। आ दीदी! इंस्पेक्टर स्पीड की मौत के मुंह से बाहर खींचने में कामयाब रही थी kaanga। धन्यवाद, राजा आमेर की पोशाक चोरी हो गई। खैर, उस शैतान के बच निकलने से दुख से ज़्यादा मुझे इस नेक इंसान के प्राण बचाने की खुशी है। इंस्पेक्टर स्पीड ने थामा kaanga का हाथ और द्वार की ओर भाग खड़ा हुआ। तुम मेरे साथ आओ, केवल तुम देख सकती हो उसे। ये फिर मुझे वहां ले जाकर कैद कर देगा। इंस्पेक्टर स्पीड की उस हरकत का कुछ और ही अनुमान लगाकर उसकी पकड़ से कसमसाकर अपनी कलाई को छुड़ाया उसने और हवा में उठती चली गई। नहीं रुको, मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। तेजी के साथ बाहर निकला इंस्पेक्टर स्पीड। वह अब हाथ नहीं आएगी, मुझे उस अदृश्य चोर को ढूंढने की कोशिश करनी होनी चाहिए। वह अभी दूर नहीं जा पाया होगा। बरसात के कारण बाहर कीचड़ हो गया है और इस कीचड़ का लाभ मुझे मिले ही मिले। पाँव के ये ताज़ा निशान उधर उजाड़ की ओर जा रहे हैं। पाँव के एक निशान से दूसरे निशान की दूरी बता रही है कि पोशाक के वजन के कारण उसके भागने की गति कम है। सहसा ही बाज के समान गोल हो गई उसकी आंखें, होलस्टर से बाहर आ गई रिवॉल्वर। ओह, झाड़ियों में से कोई भागा जा रहा है, मगर नजर नहीं आ रहा, यानी अदृश्य चोर उधर ही है। अनुमान लगाकर रिवॉल्वर का ट्रिगर दबा दिया उसने। गोली निश्चित रूप से उसकी टांग पर कहीं लगी है, मगर वह है कहाँ? इंस्पेक्टर स्पीड को ऐसा लगा जैसे झाड़ियों में कोई लुढ़कता चला गया हो। टिक्कू अपने अदृश्य कार के निकट था, बहुत निकट। आह, गोली मेरी पिंडली में लगी है। भागते हुए मुझे सोचना चाहिए था कि मेरा पीछा कौन कर रहा है। मेरी कार सामने ही है, पर कहीं ऐसा ना हो कि मेरे यहाँ से मूव करते हुए काइया इंस्पेक्टर की चलाई दूसरी गोली मेरी खोपड़ी उड़ा दे। इंस्पेक्टर स्पीड की बात सी सतर्क निगाहें कुछ तलाश कर रही थी। मेरी गोली उसे कहाँ लगी है और खून को वह अदृश्य नहीं कर पाएगा। ये इसी ओर बढ़ रहा है, इसके निकट आने तक मुझे यहाँ से हिलना भी नहीं है। फिर जैसे ही इंस्पेक्टर स्पीड उसके निकट पहुंचा, बाज के समान झपट पड़ा वह उस पर। तड़ाक! उफ!
टिक्कू के ज़बरदस्त घूसे ने इंस्पेक्टर स्पीड को दूर उछाल फेंका था। उफ! टिक्कू के चेहरे पर वहशियत टपकने लगी थी। आज तेरा किस्सा ही समाप्त कर दूँगा इंस्पेक्टर के बच्चे। आह! इंस्पेक्टर स्पीड की ज़िंदगी और मौत के बीच की दूरी तीव्र गति से घटती जा रही थी। हा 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 मेरी दूसरी सफल चोरी कल पूरे विश्व में तहलका मचा देगी। आंधी सी गुजर गई। कार। लेकिन इंस्पेक्टर स्पीड kaanga की भाव में सुरक्षित था। तुम? काव काव मैं जानती हूँ कि तुम दूसरे मनुष्यों से हटकर हो और शैतान नहीं हो, इसलिए मैं तुम्हारी मदद के लिए पहुँची। काव काव मुझे उस कार का पीछा करना है जिसमें वो चोर है और तुम उसे देख सकती हो। उफ, ये मेरी भाषा नहीं समझती। मैं जानती हूँ कि तुम्हें वो चोर चाहिए, लेकिन मेरी व्यवस्था है पृथ्वी पर आने के बाद मैं लगातार उड़ान भर पाने में असमर्थ हो गई हूँ और तुम्हें उठाकर जल्दी जल्दी उड़ने में उड़ाने भी तो नहीं भर सकती। रुको! उधर टिक्कू अपने गंतव्य तक पहुँच चुका था। टिक्कू, कितनी देर कर दी तुमने? खुश क्या करता यार, वो कौआ लड़के और वो इंस्पेक्टर स्पीड तो परछाई की तरह मुझसे चिपक गए थे। मगर किसी तरह जान बचाकर आखिर मैं ये पोशाक लाने में कामयाब हो ही गया। फुश, वाह! प्रोफेसर फकीरा ने फुर्ती के साथ पोशाक को सूटकेस में डाला और जल्दी मेरे साथ चल टिक्कू। टीपू की कुर्सी और इस पोशाक का सौदा मैंने अंतर्राष्ट्रीय स्मगलर जॉनसन से कर लिया है। इस सौदे के बाद हम फ्रांस जाएँगे, जहाँ हम विश्व के एक अनोखे आश्चर्य एफिल टावर को अदृश्य कर देंगे। अदृश्य एफिल टावर को सदृश्य करने के लिए फ्रांस सरकार कुछ भी खर्च कर सकती है। प्रोफेसर फकीरा और टिक्कू उस गुप्त स्थान से बाहर निकले थे। कोई नहीं जानता कि इस आरा मशीन से होकर कोई गुप्त रास्ता इस सदी के महानतम अपराधियों तक भी जाता है। हम बहुत देर से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। मिस्टर जॉनसन, आपकी एक अमानत मैं आपको सौंप चुका हूँ, यानी टीपू की कुर्सी, और दूसरी सूटकेस में, यानी राजा अमेट की अशर्फियों से बनी पोशाक। वंडरफुल। राजा अमेट की पोशाक की चमक जॉनसन की आँखों में झलक उठी। ब्यूटीफुल। हमारा माल हमें मिल गया मिस्टर फकीरा, अब तुम हमारा, अब तुम तुम्हारा माल संभालो। सोना। हा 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 हा। जैक मैक, माल हेलीकॉप्टर पर ला दो। Okay mister Tikku, good bye professor Fakira, India आने का हमारा मकसद पूरा हो गया। जॉनसन ने हेलीकॉप्टर में उड़ान भरी, फट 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 फट, और इसी पल हैरत से फट गई प्रोफेसर फकीरा और टिक्कू की आँखें। ओ नहीं, ये क्या? ये सब किसने किया फकीरा? ओफ, उन्हें हेलीकॉप्टर को ऊँचा उठाने से रोको। फट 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 फट। जॉनसन, मिस्टर जॉनसन, हेलीकॉप्टर को और ऊँचा मत उठाओ। किंतु हेलीकॉप्टर के इंजन की तीव्र आवाज में खो गई प्रोफेसर की चीखें। वह था प्रोफे फकीरा के भय का कारण जो स्पष्ट रूप से सामने था, लेकिन कारण का निवारण अब असंभव था, बिल्कुल असंभव। परिणाम भयंकर था। हवा में जाम हो गया हेलीकॉप्टर। क्या हुआ जैक? पता नहीं। उफ! किसी के कुछ समझ पाने से पूर्व नीचे आ गिरा हेलीकॉप्टर। था कि, कि ये सब कैसे हुआ फकीरा? कोई गड़बड़ है? तेरा किसी ने पीछा तो नहीं किया था? अचानक लकड़ी के लट्ठों से लकड़ी के लट्ठों के पीछे से उछला वह लट्ठा। आ उफ! सामने आ गई kaanga. काव काव! उड़ती चिड़िया को रोकना ज़रूरी था क्योंकि उसमें वे वस्तुएँ ले जाई जा रही थी जिसे तुमने चुराया है। ये ये तो वही है फकीरा। प्रोफेसर फकीरा ने रस्सी को kaanga के पाँव की ओर उछाल फेंका। चिंता मत कर तू टिको, आज हर मुसीबत को हमेशा के लिए खत्म कर दूँगा। प्रोफेसर फकीरा के एक तीव्र झटके ने kaanga को धरती पर ला पटका और कुछ ही देर में परिस्थितियाँ बदल चुकी थी। हा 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 टिको, आरा मशीन को चालू कर दे, इसके दो टुकड़े हो जाएँगे। हा हा हा, नहीं। प्रोफेसर फकीरा ने आरा मशीन सहित kaanga को भी डार्क टेन के प्रभाव से अदृश्य कर दिया और अब इसे कोई नहीं बचा सकता टिक्कू, चल यहाँ से, हमारे फ्रांस के प्लेन का वक्त हो रहा है। इधर संपूर्ण लैब का इंस्पेक्टर स्पीड ने कब्जा कर लिया था। शुक्र है कौआ युवती का पता लगाने के लिए मैंने उसके पंखों में एक नन्हा सिग्नल ट्रांसमीटर अटका दिया था। उसी से मिले संकेतों का पीछा करता हुआ यहाँ पहुँचा। और और ये क्या, ये तो कोई गुप्त द्वार लगता है। गुप्त द्वार से आरा मशीन ने मशीन वाले स्थल पर निकलते ही उछल पड़ा इंस्पेक्टर स्पीड। उफ, किसी आरा मशीन के चलने का स्वर गूंज रहा है, मगर आरा मशीन दिखाई क्यों नहीं पड़ रही? इंस्पेक्टर स्पीड को देखकर kaanga चिल्लाई, काव काव। कौवे की आवाज़? उफ, ये तो उसी कौवा युवती की आवाज़ है, मगर वह है कहाँ? मौत तीव्र गति से kaanga की ओर बढ़ रही थी। काव काव। इंस्पेक्टर स्पीड का दिमाग तीव्र गति से कार्य कर रहा था। कहीं आरा मशीन और वह कौवा युवती अदृश्य तो नहीं है? जरूर यही बात है, और इसलिए उन शैतानों ने आरा मशीन का स्विच बोर्ड भी अदृश्य कर दिया ताकि कोई उसे बचा ना पाए। सहसा एक विचार दिमाग में आते ही इंस्पेक्टर स्पीड बाहर की ओर भाग खड़ा हुआ। आखिर आरा मशीन की मोटर को कहीं से तो बिजली मिली रही होगी। आरा मशीन की इमारत के बाहर लगा एक इलेक्ट्रिक पोल इंस्पेक्टर स्पीड का निशाना था। धाय धाय, यही तार आरा मशीन तक बिजली पहुँचा रही है। वापस लौटते हुए इंस्पेक्टर स्पीड के पाँव से टकराई वह स्प्रे बोतल। ओ ये क्या, डार्क टू? इंस्पेक्टर ने स्प्रे उछाला तो आश्चर्यजनक परिणाम सामने आया आया था। ओह, ये तो अदृश्य को सदृश्य कर देने वाला केमिकल है। शीघ्र ही आरा मशीन पर बंधी kaanga inspector speed की आँखों के सामने थी। उफ, अगर मुझे पोल से बिजली के तार काटने में क्षण भर की भी देरी हो जाती तो ये निर्दोष मारी जाती। इंस्पेक्टर स्पीड द्वारा बंधनों से आज़ाद करते ही इंस्पेक्टर स्पीड को लेकर ऊँची उड़ान भरती चली गई kaanga. काव काव, मैं तुम्हें हमेशा याद रखूँगी और शैतानों के खात्मे के तुम्हारे अभियान में हमेशा साथ रहूँगी। अरे कहाँ ले जा रही हो? अपनी अदृश्य कार में सवार तीव्र गति से एयरपोर्ट की ओर बढ़ते प्रोफेसर फकीरा और टिक्कू चौंक पड़े उस वक्त जब उनका रास्ता रोक लिया इंस्पेक्टर स्पीड ने। आओ बंधुओं, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था क्योंकि वह कौवा लड़की मुझे तुम्हारे बारे में अपने संकेतक शब्दों में बता चुकी है। वह हमारी अदृश्य कार को कैसे देख पा रहा है? बेवकूफ़ देख नहीं रहा कि सूर्यास्त हो चुका है और कार रेडियम की तरह चमक रही है। अब प्रोफेसर फकीरा और टिक्कू का वही अंजाम होना था जो हर अपराधी का होता है। अगले दिन के समाचार पत्र इंस्पेक्टर स्पीड के कारनामों से भरे पड़े थे। सभी अखबार इस केस की सफलता का सेहरा मेरे सिर ही बाँध रहे हैं।
लेकिन मेरी भी व्यवस्था है कौआ युवती की पहचान को अभी छिपाए रखने की, जिसे आज से मैंने नाम दिया kaanga. इधर kaanga वापस पहुंच चुकी थी बबलू के पास डिनर में उनका साथ देने को, लेकिन उसे देखकर एक बार फिर मोटी आया गश खाकर गिर पड़ी थी। आया मोटी आया, सचमुच बहुत डरपोक है ये। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं kaanga सीरीज की अगली कॉमिक्स झूठ बोले कौआ कांटे में। तब तक के लिए धन्यवाद।